हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को S S C M T S and Havaldar 2021 के फाइनल कटअप के बारे में एक बहुत बड़ा फैक्ट बताऊंगा, जो कि ट्रूथ भी है, सच भी है। उसको मैं फैक्ट के साथ, फुल प्रूफ के साथ बताऊंगा कि फाइनल कट ऑफ प्लस दो से तीन रहेगा, जो भी अभी टीयर वन का कट ऑफ है, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ सकता है। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं S S C M T S and Havaldar 2021 के रिज़ल्ट के पीडीएफ को खोल रखा हूँ, जो एसएससी द्वारा जारी किया गया था सात अक्टूबर को। इसमें देख सकते हैं एमटीएस के लिए लगभग चौवालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और हवलदार के लिए चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्तर बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। इसमें अलग अलग स्टेट का अलग अलग कट ऑफ गया है, देख सकते हैं। जो सब स्टेट सेलेक्ट किए होंगे उसके लिए ही मैं ये बोल रहा हूँ कि ये प्लस दो से तीन रह सकता है, सभी स्टेट जो सिलेक्ट किए होंगे। अब देखिए, ये दिल्ली का जैसे कि आप देख सकते हैं अनरिजर्व का अठारह से पच्चीस का सतासी पॉइंट वन सेवन गया है। इसी तरह अलग अलग स्टेट का सबका दिया हुआ है, जैसे उत्तर प्रदेश का एटीन से फिफ्टीन अनरिजर्व का लगभग नाइन्टी गया है। हवलदार का इसी तरह नीचे दिया हुआ है। हवलदार का इसमें जैसे दिल्ली का अनरिजर्व का ninety three point nine five गया है, ठीक है। तो ये अलग अलग स्टेट का अलग अलग गया है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं फैक्ट के बारे में, फैक्ट की ओर जो कि मैं बोल रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं खोलता हूँ S S C M T S दो हज़ार बीस का। S S C M T S दो हज़ार बीस के जो डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट आया था, जो सत्ताईस जुलाई को लगभग आया था, वो रिजल्ट को मैं खोलता हूँ। देखिए, ये एसएससी द्वारा सत्ताईस जुलाई को जारी किया गया था S S C M T S दो हज़ार बीस का डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट। इसमें आप देख सकते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि S S C M T S दो हज़ार बीस में लगभग तीन हज़ार तीन हज़ार सात सौ वैकेंसी है और यहाँ पे ये नौ हज़ार सात सौ चौवन कैंडिडेट्स को बुलाए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। डिस्क्रिप्टिव रिजल्ट के बाद नौ हज़ार सात सौ चौवन लगभग ये कितना है, तो ये टू पॉइंट सिक्स गुना, टू पॉइंट सिक्स गुना है, जो कि ये लोग नौ हज़ार सात सौ चौवन बच्चों का को बुलाए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ओके, मतलब तीन गुना लगभग मान के चलिए, ये तीन गुना है, ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए हैं। अब दोस्तों आपको ले चलते हैं इसके फाइनल कटअप, जो कि अभी अभी जारी हुआ है पंद्रह अक्टूबर को। फाइनल कटअप इसका कितना गया है, पहले इसी में हम लोग देख सकते हैं, देख रहे हैं कि पहले किस किस स्टेट का कितना कितना कटअप गया था। जैसे कि हम लोग देख लेंगे दिल्ली का, पहले दिल्ली का देखेंगे तो दिल्ली का अनरिजर्व का eighty three point अनरिजर्व का 83.40 गया है, 83.40। इसी तरह हम और स्टेट का भी देख सकते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश का देख लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश का हम लोगों का कितना गया अनरिजर्व का, तो 86.58। और सब स्टेट का इसी तरह अलग अलग है। और ये है डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट। अब फाइनल कट ऑफ पे चलते हैं, जो कि अभी अभी जारी हुआ है कुछ दिन पहले। तो दोस्तों ये है final cut off. Final cut off में देखिए कि टोटल तीन हज़ार आठ सौ सतासी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, बाद में सीट कुछ बढ़ा था। और फिर इसमें हम लोग देखेंगे कि दिल्ली का जो उतना कट ऑफ गया था, फाइनल कट ऑफ में कितना गया है। डिस्क्रिप्टिव के बाद जो दिल्ली का उतना कट ऑफ गया था, फाइनल कट ऑफ में कितना गया है। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, दिल्ली का अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में लगभग में 85.98, 85.98। पहले कितना था आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, पहले था 83.40, मतलब लगभग में, लगभग में आपका 2.5, 2.5 नंबर इंक्रीज हुआ है। इसी तरह आप यूपी का देख सकते हैं, यूपी का, उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का अनरिजर्व्ड का अठारह से पच्चीस सतासी पॉइंट सिक्स, सतासी पॉइंट सिक्स फाइव। और जैसे कि अब दोस्तों आप लोग देखे थे कि उत्तर प्रदेश का डिस्क्रिप्टिव के रिजल्ट में कितना था, देखिए दोस्तों फिर से आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे 86.58, मतलब, मतलब एक नंबर का इंक्रीमेंट हुआ है, बस एक नंबर का इंक्रीमेंट हुआ है फाइनल कटऑफ में। तो दोस्तों मैं इसको S S C M T S and Havaldar 2021 के रिजल्ट से क्यों जोड़ के देख रहा हूँ, चलिए दोस्तों अभी मैं बताता हूँ, इंतज़ार कीजिए, थोड़ा सब्र कीजिए, सब मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। ओके, तो देखिए दोस्तों, ये हमारा है S S C M T S 2021 का रिजल्ट, ये है हमारा S S C M T S and Havaldar 2021 का रिजल्ट। ये जो, जो हम हवलदार में सिलेक्ट हुए हैं, जिस जिस कैंडिडेट का हवलदार में हुआ है, उनका, उनका एम टी एस में भी हुआ हुआ, क्योंकि हवलदार वाले एम टी एस सेलेक्ट किए हैं। जो एम टी एस केवल हवलदार सेलेक्ट, केवल एम टी एस सेलेक्ट किए होंगे तो उनका एक कारण होगा, हो सकता है उनका हाइट नहीं पूरा होगा, हवलदार प्रेफरेंस में नहीं दिए होंगे। लेकिन जिन्होंने एम टी एस सेलेक्ट किया है, हवलदार सेलेक्ट किया है, वो एम टी एस भी सेलेक्ट किए होंगे, ये कंफर्म है। तो जिनका हवलदार में हुआ है, जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हवलदार का कट ऑफ एम टी एस से ज़्यादा गया है। हवलदार का मिनिमम कट ऑफ 85, 85 है लगभग में अनरिजर्व का, ओबीसी का भी इतना ही है।
तो जो जिसका हवलदार में हुआ होगा, जिसका एमटीएस में भी हुआ होगा, उसका एकदम कंफर्म है। तो दोस्तों मैं ये कैसे रिलेट कर रहा हूँ S S C M T S दो हज़ार बीस के रिजल्ट से। तो जैसे कि आप लोग देखे थे वहाँ पे कि डिस्क्रिप्टिव के जब रिजल्ट आया था तो लगभग 2.6, 2.6 कैंडिडेट्स को, 2.6 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। और यहाँ पे टोटल हमारा कितना सी, सीट है, तो लगभग अठहत्तर सौ, मतलब आठ हज़ार में सौ डेढ़ सौ कम है, आठ हज़ार के लगभग में सीट है, मान लीजिए आठ हज़ार का लगभग में सीट है। और ये हवलदार का कितना गया है, हवलदार का गया है आपका, हवलदार का टोटल सिलेक्शन कितना है, चौबीस हज़ार। मतलब यहाँ भी दोस्तों तीन गुना कैंडिडेट्स का चयन हुआ है। केवल मैं अगर हवलदार का बात करूँ कि कितना कट ऑफ जाएगा फाइनल कट ऑफ से, मतलब इस यहाँ भी तीन गुना कैंडिडेट्स का चयन हुआ है लगभग। अभी तो ये तीन गुना है टीयर वन के रिजल्ट के बाद, और जब फाइनल में जाएंगे, जब डिस्क्रिप्टिव का एग्ज़ाम होगा, तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है कि डिस्क्रिप्टिव का एग्ज़ाम इस बार 45 मिनट का हो गया है और ऐसे अढ़ाई सौ वर्ड में और प्लस में लेटर डेढ़ सौ वर्ड में, मतलब चार सौ वर्ड पैंतालीस मिनट में लिखना है। तो इसमें बच्चे बहुत सारे नर्वस हो जाएंगे क्योंकि इसमें सोचना पड़ता है, ऐसे में सोच के लिखना पड़ता है, तो कुछ समझ में नहीं आएगा, कुछ कुछ लिख देंगे और अगर एग्जामिनर बढ़िया से उसको देखेगा नहीं और नंबर नहीं देगा तो बहुत सारे बच्चे डिस्क्वालीफाई भी होंगे, ये कंफर्म है। एट्टी परसेंट बच्चे क्वालिफाई होंगे, ट्वेंटी परसेंट बच्चे डिस्क्वालीफाई होंगे ऑलमोस्ट में। फिर उसके बाद आपको पता है कि इस बार फिजिकल भी होने वाला है हलवा हवलदार का। तो हवलदार का जब फिजिकल होगा तो आपको पता है कि उसमें भी लगभग दस परसेंट बच्चे नहीं भी होंगे तो दस परसेंट बच्चे डिस्क्वालीफाई होंगे। तो ऐसे हम लोग ले के चलते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कॉल आने तक लगभग सोलह से सोलह से सत्रह हज़ार बच्चे बच जाएंगे। अब जब सोलह से सत्रह हज़ार बचेंगे तो ये कितना गुना हुआ दोस्तों, आप ही बताइए। ये उस समय S S C M T S दो हज़ार बीस का जब डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट आया था तो उस समय था टू पॉइंट सिक्स, और सोलह हज़ार जब बच्चे बचेंगे तो यहाँ भी लगभग टू पॉइंट वन गुना, टू पॉइंट वन गुना बच्चे बच जाएंगे, टू पॉइंट वन गुना बच्चे बच जाएंगे, जो कि उससे भी कम है, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अगर टू पॉइंट वन बचेंगे तो आप ये बताइए कि अगर ये हवलदार का कट ऑफ, हवलदार का कट ऑफ अगर दिल्ली का 93 गया है तो इसमें तो मैक्सिमम मेरे को लगता है एक नंबर का इंक्रीमेंट होगा, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। इसी तरह अगर यूपी का कट ऑफ, कोई भी स्टेट का, जो भी स्टेट का जितना भी गया है, जैसे 85 अगर गया है कोई भी स्टेट सबसे मिनिमम गया है, तो उसमें अगर दो नंबर आप अधिक लाएंगे, दो नंबर से अढ़ाई नंबर, तो आपका सिलेक्शन फाइनल कट ऑफ तक एकदम सुरक्षित है, एकदम होगा कंफर्म।
तो इसलिए दोस्तों अगर आपका रॉ मार्क्स 87 के करीब आ रहा है अनरिजर्व से, 86 भी है, तो एकदम कंफर्म रहिए कि आपका सिलेक्शन होगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको फैक्ट बता दिया हूँ, ये कंफर्म है कि इतना गुना बच्चे का तो तीन गुना बच्चे का हवलदार के लिए हुआ है, उसमें एमटीएस का भी है, हवलदार का भी है, और फाइनल सिलेक्शन तक वही बच्चे जाएंगे जो दोनों प्रीफरेंस दिए हैं। कुछ बच्चे जो है पाँच परसेंट मान सकते हैं जिनका हाइट नहीं पूरेगा, वो एमटीएस अच्छा मार्क्स भी लाए हैं, एमटीएस में है, तो उनका सिलेक्शन होगा। लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट बच्चे दोनों सेलेक्ट किए हैं और वो अंत तक जाएंगे, एकदम कंफर्म है। और वो जिनका एक से दो नंबर, दो से अढ़ाई नंबर अधिक है हवलदार के मिनिमम कटअप से, तो वो डिस्क्रिप्टिव की तैयारी पूरा जोर शोर से करे, आपका फाइनल कटअप होगा। ये देख के डरे नहीं, मैं आपको फैक्ट भी बता दिया कि एम टी एस दो हज़ार बीस का कैसे हुआ था, अढ़ाई गुना बच्चे को लिया गया था और लगभग दो से अढ़ाई एक नंबर भी यूपी में बढ़ा है फाइनल कटअप के लिए। इसी तरह इसमें भी होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। दोस्तों ये फैक्ट को समझिए और इस ट्रूथ को समझिए। ओके दोस्तों, अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना, एक बेरोज़गार का भला हो जाएगा। और उसके बाद अगर आपको किसी दोस्त को बताना है इसके बारे में, इस फैक्ट के बारे में, तो शेयर कर दीजिएगा टेलीग्राम चैनल या कहीं भी व्हाट्सएप ग्रुप में। Thank you, धन्यवाद।